नमस्ते दोस्तों जी है मैं उजनता का दोस्त और आपका होस्ट आशिश चौधरी और आज 24 तारीक यानि की 24 फरवरी का मैं करोना का वाहल लेके आ रहा हूं करोना वाहल जिसमें की जो की पन्विल ग्रामीड में आता है जी हाँ कैतें की कर बहला तो हो भला तो यही कहवत है और यही जिन्दगी की जीत है और हार के बाद ही जीत है तो कई challenges लाइफ में face करने पड़ते हैं आप challenge फेस कर रहे होगे हम challenge फेस कर रहे हैं और इसी challenge को life कहते हैं तो चलिए चलते हैं करोना के बारे में जानकरी लेते हैं आज की तो कोवीड-19 की जो चाचनी हुई है वो है 1-1-0-6-4 आज तक जो पूरी तरह से अच्छे हो गए है वो आज के 9 रुग्ण मिला के वो 7-9-7-5 विद्वान एक रुग्ण जो है वो 1-7-6 है और कोवीड-19 से जिसकी मिरती हुई है वो 1-4-4 है और पॉजिटिव रुग्ण आज के 12 रुग्ण जो है वो पॉजिटिव मिले है तो 8-2-9-5 और जिनका निकाल प्रलम्बित है वो 3 है तो इस तरह से हम देखते हैं यह है तो आगे चलते हैं चिपले में जो है वो एक पॉजिटिव मिला है कोई रिकवरी नहीं है बावंजे में जो है वो एक पॉजिटिव मिला है कोई रिकवरी नहीं है पलस्पे में एक पॉजिटिव मिला है कोई रिकवरी नहीं है नेरे में कोई positive नहीं मिला है एक recovery है सुकापूर में कोई positive नहीं मिला है और एक recovery है अब आते हैं कारंजड़ी की तरफ तो कारंजड़े में आज जो है वो एक रुगण मिला है जी हाँ एक रुगण मिला है और साथी साथ कारंजड़े में जो है वो कोई new recovery नहीं है तो एक positive है अब उल्वे की तरफ चलते हैं उल्वे खास करके उल्वे में जो है वो ध्यान देने वाली बात है और लोगों को इस बात की जानकरी होनी चाहिए कि मी जवाबदार ये अब शुरू हो चुका है और जैसे ही धीरे धीरे यदी करोना थमता नहीं है या करोना नीचे नहीं आता है तो हो सकता है कि ये एक लॉकडाउन की घंटी हो लेकिन हम में से कोई भी नहीं चाहता है कि लॉकडाउन हो लेकिन ये परिस्थिती निर्माण करना हमारे हाथ में है मी जवाबदार मास्क लगाईए शोशल डिस्टेंसिंग रखिए और सेनिटाइज अपने हाथों को कीजिए जे हाथ तो उल्वे में आते हैं उल्वे में जो है वो जैसे कि मैंने कहा कि आज आठ रूगन मिले हैं आठ पॉजिटिव मिले हैं उल्वे में 24 तारिक को जी हाथ और आठ इस तरह से हैं उल्वे प्लॉट नमबर 152 में एक मिला है सेक्टर 23 से जी हाथ एक वाइट वूट प्लॉट नमबर 703 सेक्टर नमबर 23 से दो भागवारी इंपीरिया प्लॉट नमबर एक सेक्टर नमबर 9 से एक स्टार गिलेक्सी प्लॉट नमबर 902 सेक्टर नमबर 18 से एक सावित्री वेला सेक्टर नमबर 20 एक सत्यम मरियर प्लॉट नमबर 604 सेक्टर नमबर 16 और एक मिला है गुरू आटमन सोसाइटी प्लॉट नमबर 23 सेक्टर नमबर 17 सेक्टर नमबर 17 उसी तरह से आज जो रिकवरी हुई है वो साथ की है उल्वे में एक हारी ओम आस्ता प्लॉट नमबर 73 सेक्टर नमबर 2 एक ब्लोम प्लाइड सोसाइटी प्लॉट नमबर 7174 सेक्टर नमबर 18 एक धर्ति सागर सोसाइटी प्लॉट नमबर 120 सेक्टर नमबर 20 एक टोटर एम्पारियल प्लॉट नमबर 403 सेक्टर नमबर 17 दो सिद्धी विनाइड प्लाइटिनम सोसाइटी प्लॉट नमबर 142 सेक्टर नमबर 23 और एक अच्छा हुआ है त्री है ट्राइसिटी हाइट्स प्लॉट नमबर 131 सेक्टर नमबर 19 तो इस तरह से हम दिखते हैं मैयत आज कोई भी रिकॉर्ड नहीं इस तरह से हम दिखते हैं कि 12 पॉजिटिव मिले हैं और 9 की रिकॉर्वरी है तो यह है आज का 24 तारीक का करोना का हाल और यह मैं सिर्फ आपको जागरू करने के लिए कह रहा हूं क्योंकि कोई भी नहीं चाहता है कि करोना आगे बड़े और जैसे कि कुछ जिलाओं में और कुछ जगाओं पे ल चौक डाउन फिर से रिटन हुआ है और तो इस तरह से हम चाहते हैं कि हम सब सुखी रहें समाधानी रहें आप को हर तरह से आप सुरक्षित रहें और सुरक्षा के लिए आपको 303 का रिक्रम यानि मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग और सेनिटाइजेशन या हाथ का धोना यह आपको करना ही पड़ेगा जी हाँ और ये करने के लिए आपको चाहिए कि आप जितना हो सके उतना ये सोशल डिस्टेंसिंग मैंटेन करें मास्क पेने जी हाँ चलता हूँ अपना ख्याल रखेगा जै हिंद जै महाराश्रा